हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल yahoo baba पे। PHP और ajax सीरीज के इस कोर्स में आप सीखने वाले हैं कि कैसे हम डाटाबेस के अंदर सर्चेस कर सकते हैं Range Slider को यूज करके। यहाँ देखिए वेब ब्राउजर के अंदर मैंने अपना डेमो पेज ओपन किया जो हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पर हमारे पास एक Range Slider आ रहा है एज से रिलेटेड, और यहाँ पर स्टूडेंट्स का एक रिकॉर्ड भी है जिसके अंदर आईडी है, नेम है, एज और सिटी है। अब देखिए यहाँ पर रेंज जो स्लाइडर है, यहाँ पर अभी जो रेंज आ रही है वो है 15 से 25। अगर मैं इस रेंज को कम करूंगा, इस एज रेंज को, तो देखिए अब क्या हुआ, यहाँ पर उन स्टूडेंट्स का रिकॉर्ड आ गया जिनकी एज 15 से लेकर 21 के बीच में है। अब देखिए अगर मैं इसे और कम कर देता हूँ, ये देखिए यहाँ पर अब सिर्फ दो ही स्टूडेंट्स रह गए हैं। और अगर मैं इसे यहाँ से बढ़ा के कर दूं 30 और यहाँ से इसे कर दूं कि उन स्टूडेंट का रिकॉर्ड दिखाए जिनकी एज जो है 21 से 29 तक, तो देखिए यहाँ पर सिर्फ यही रिकॉर्ड्स रह गए। तो इसके अंदर हमने यूज क्या किया है, हमने इसके अंदर jQuery UI का Range Slider को यूज किया है और उसी के साथ हम PHP और ajax भी यूज कर रहे हैं। इस तरह के रेंज जो स्लाइडर्स हैं ये आजकल बहुत ज़्यादा यूज होते हैं शॉपिंग की वेबसाइट्स पे। मैं आपको एक एग्जांपल भी दिखाता हूँ रियल लाइफ। यहाँ देखिए, यहाँ पर मैंने एक वेबसाइट ओपन करके रखी है फ्लिपकार्ट डॉट कॉम। ये इंडिया में बहुत पॉपुलर वेबसाइट है शॉपिंग से रिलेटेड। और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो इसका ये फिल्टर मेन्यू है, यहाँ पर भी एक Range Slider आ रहा है जहां पर प्राइस की रेंज है। देखिए अगर मैं इस रेंज को कम करूंगा, मैंने अब रेंज क्या कर दी, यहाँ पर मिनिमम से लेकर 10,000 के बीच में जोन से भी मोबाइल्स हैं वो सारे यहाँ पर आ जाए। तो यहाँ पर भी ajax लगी हुई है, ये देखिए मैं इसको बढ़ाता हूँ तो देखिए अब मैंने रेंज बढ़ा दी है 16,000 तक, तो यहाँ पर उसी से रिलेटेड यहाँ पर मोबाइल्स भी आ गए हैं। तो ये सारा कैसे पॉसिबल हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर इसने यूज किया Range Slider. अब ये Range Slider जो है नेट पे बहुत तरीके के अवेलेबल है, मगर जो हम इस वीडियो में यूज करने वाले हैं वो है jQuery UI का Range Slider. ये देखिए jQuery UI dot com है जहां से आप Range Slider को डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पर आपको पहले नीचे स्क्रॉल करके दिखाता हूँ। इसके अंदर बहुत सारे प्लगइन्स आते हैं jQuery UI के अंदर, और हम इस वीडियो में यूज करने वाले हैं जिसका नाम है स्लाइडर। यहाँ पे देखिए मैंने इस पर क्लिक किया और जैसे ही पेज ओपन होगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं राइट साइड में बहुत सारे अलग-अलग एग्जाम्पल्स हैं Range Slider को यूज करके। ये सिंपल स्लाइडर है जिसमें कोई रेंज नहीं है। इसी तरह यहाँ पर एक लिंक है जिसमें है Range Slider. मैंने इस पर क्लिक किया और ये देखिए यहाँ पर ऊपर प्राइस आ रहा है। मैं इसको कम करूंगा तो देखिए प्राइस भी चेंज हो रहा है।
और अगर बढ़ा रहा हूँ तो प्राइस भी इंक्रीज हो रहा है। तो इसी को हम अपनी इस वीडियो में यूज़ करने वाले हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमें करना क्या होगा, या तो हम इसका सीडीएन पाथ लगा सकते हैं। देखिए अगर आपको सीडीएन पाथ लगाना है तो इसका कोड नीचे है। जैसे आप इसको स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर एक लिंक मिलेगा व्यू सोर्स, मैंने इस पर क्लिक किया तो ये देखिए जो भी ऊपर आपको डेमो दिख रहा है Range Slider का, ये उसका पूरा एग्जाम्पल है। इसके लिए हमारे को बेसिकली क्या चाहिए, हमारे को jQuery UI की एक CSS की फाइल चाहिए। आप इसका ये CDN पाथ भी लगा सकते हैं और इसी के साथ दो jQuery की फाइल भी चाहिए। एक है jQuery की अपनी JS file जो आप यहाँ पे देख रहे हैं, इसका भी CDN पाथ यहाँ पे दिया हुआ है। और इसी के साथ में जो हम ये प्लगइन लगा रहे हैं jQuery UI, इसकी भी एक हमारे को JS file चाहिए जिसको हम इस वीडियो में यूज करेंगे। अगर आप CDN पाथ लगाना चाहते हैं तो आप इसे यहीं से यूज कर सकते हैं, यहीं से कॉपी करके पूरा का पूरा कोड। और अगर आप इसे डाउनलोड करना चाहते हैं वो तरीका भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ देखिए ऊपर मेन्यू में आपको डाउनलोड का लिंक मिलेगा। ये देखिए यहाँ पर स्क्रॉल करने के बाद आपको इसके अलग अलग वर्जन्स मिलेंगे। देखिए जो इसमें सबसे लेटेस्ट वर्जन है वो है 1.12.1 और ये jQuery की लेटेस्ट जो वर्जन है 1.7 प्लस उसको सपोर्ट करता है। तो हम इसको भी इस वीडियो में यूज करने वाले हैं। और यहाँ पे देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया कि jQuery UI के अंदर अलग अलग प्लगइन्स आते हैं और उनके अलग अलग इफेक्ट्स हैं। अगर आप उन सबको यूज करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप सब पे चेक कर सकते हैं। अगर आपको सिर्फ एक आध प्लगइन ही चाहिए तो आप बाकी को अनचेक कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर अकॉर्डिंग नहीं चाहिए तो आप इसे अनचेक कर सकते हैं, बटन नहीं चाहिए तो इसको भी आप हटा सकते हैं। ऐसा करने से क्या होगा, जब आप डाउनलोड करेंगे फाइल वो काफ़ी लाइट वेट होगी। और अगर आप सारे प्लगइन्स यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ पर सब पे चेक कर सकते हैं और इसके बाद यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे डाउनलोड का लिंक है, तो मैंने ऑलरेडी इसको डाउनलोड करके रखा हुआ है और इसके अंदर हम CDN पाथ यूज़ नहीं कर रहे हैं तो हम डाउनलोडेड फाइल का ही यूज़ करने वाले हैं। अब इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि इस वीडियो के अंदर जो हम डाटाबेस यूज़ करने वाले हैं उसका नाम है टेस्टिंग, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और इसके अंदर एक टेबल है स्टूडेंट्स नाम से, जिसके अंदर चार कॉलम्स हैं, आईडी, स्टूडेंट नेम, एज और सिटी। आप यहाँ पे देख रहे हैं यहाँ पर नाइन रिकॉर्ड्स भी हैं और सभी स्टूडेंट्स की एज भी अलग अलग है। तो आप जो Range Slider है उसको किसी भी न्यूमेरिक वैल्यू पे इंप्लीमेंट कर सकते हैं, एज पे, प्राइस पे, मतलब कि जहां पर भी आपकी न्यूमेरिक रेंज आ सकती है आप उसको वहां यूज कर सकते हैं। और इस वीडियो के लिए भी जो हमने अलग से एक टेम्पलेट बना के रखा हो, ये देखिए ये एक एम्प्टी टेम्पलेट है जिसको हम इस वीडियो में यूज करने वाले हैं। इसकी बेसिक CSS मैंने ऑलरेडी करके रखी हुई है। तो आइए शुरू करते हैं प्रैक्टिकल। तो यहाँ देखिए वेब एडिटर के अंदर मैंने अपना एक फोल्डर बना लिया ajax hyphen range hyphen slider, और इसके अंदर तीन फोल्डर्स हैं। एक है CSS का फोल्डर।
जिसके अंदर मैंने यहाँ पर jquery की यूआई मिनीफाई फाइल रखी हुई है, सीएसएस की फाइल, और इसके बाद मैंने अपनी खुद की भी फाइल बनाई है टेम्पलेट की स्टाइलिंग करने के लिए। इसके बाद एक डाटाबेस का फोल्डर है जहाँ पर मैंने डाटाबेस को प्लेस किया है, और एक फोल्डर है जेएस का। यहाँ पर मैंने jquery की फाइल रखी है और jquery UI plugin की फाइल रखी है। ये दोनों जेएस फाइल्स हैं जिसको हम इस वीडियो में यूज़ करने वाले हैं। और इसके बाद मैंने यहाँ पे दो फाइल्स बनाई है php की। एक है इंडेक्स फाइल जिसके अंदर हमारा बेसिक टेम्पलेट है जो आप यहाँ पे देख सकते हैं, और इसी के साथ हमारे पास है गेट डाटा डॉट php, ये भी एम्प्टी फाइल है जिसके अंदर हम डाटाबेस से डाटा फेच करके इंडेक्स वाली फाइल के अंदर शो करेंगे। अब सबसे पहले मैं आपको इस फाइल की इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। ये देखिए, ये मेरी मेन फाइल है। इसके हेड टैग के अंदर मैंने jQuery UI main dot C S S file file को इंक्लूड किया है और इसके बाद अपनी style dot C S S file file को भी इंक्लूड किया है। तो इसका काम इतना ही था। अब इसके बाद यहाँ पे देखिए जो बॉडी टैग है उसके अंदर एक मेन डिव है मेन, और उसके अंदर हमने एक हेडर डिव लिया है जो आपको ऊपर हेडिंग दिख रही है, और उसके बाद एक मेन डिव है जिसका नाम है स्लाइडर रैप। इसके अंदर हम यूजर की एज दिखाने वाले हैं इस वाले आईडी के अंदर एज, और ये है हमारा मेन डिव जिस पे आईडी लगाया है स्लाइडर रेंज। इसी के अंदर हम अपना स्लाइडर को शो करेंगे jQuery UI plugin को यूज करके। और इसके बाद हमारा एक डिव है जिस पे आईडी लगाया कंटेंट, जिसके अंदर एक टेबल आ रहा है जिस पे आईडी लगा हुआ है टेबल डाटा। इसी के अंदर अपना सारा डाटा शो करने वाले हैं। देखिए इसके अंदर चार कॉलम्स हैं, आईडी है, नेम है, एज है और सिटी है। और इसी के अंदर मैंने यहाँ पर टी बॉडी नाम से एक टैग लगाया हुआ जिसके अंदर हमारा डायनेमिक डाटा शो होने वाला है। अब नीचे देखते हैं, यहाँ पर हमारी jQuery की फाइल है, ये देखिए मिनीफाई फाइल लगाई हुई है, और इसी के साथ मैंने jQuery UI plugin की फाइल लगाई है। तो जैसा कि अभी मैंने आपको दिखाया था कि यहाँ पर हम CDN पाथ भी लगा सकते हैं, अगर आप डाउनलोडेड फाइल नहीं लगाना चाहते वो भी आप यहाँ पे लगा सकते हैं, इन दोनों JS की जगह पे और ऊपर CSS की जगह पे। अब देखिए यहाँ पर मैं स्क्रिप्ट टैग के अंदर आया और यहाँ पर सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, अपना jQuery का बेसिक कोड लिख लेता हूँ डॉक्यूमेंट डॉट रेडी। ये देखिए यहाँ पर मेरा बेसिक कोड आ चुका है। अब यहाँ पे सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, अपने स्लाइडर को शो करना चाहता हूँ टेम्पलेट के अंदर। तो उसके लिए सबसे पहले मैं jQuery UI की साइट से ही कोड को कॉपी कर लेता हूँ। ये देखिए jQuery UI dot com मैंने ओपन करके रखी हुई है और यहाँ से सिलेक्ट किया हुआ है Range Slider, ये आप देख सकते हैं। तो इसका कोड आपको करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसका कोड आपको यहाँ पर फ्री में मिल जाता है। नीचे व्यू सोर्स पे जब आप क्लिक करेंगे, ये देखिए तो ये मेरा कोड मुझे मिल चुका है। और यहाँ पर अब मुझे क्या करना है, ये देखिए स्क्रिप्ट टैग के अंदर ये तो मैंने ऑलरेडी लिख लिया है, इसकी जगह पे मैंने लिखा डॉक्यूमेंट डॉट आईडी, तो इसको कॉपी करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसके बाद जो इसका इनर कोड है उसको मैं कॉपी कर लेता हूँ यहाँ तक। ये देखिए मैंने इसे कॉपी कर लिया और यहाँ पर आकर अपने एडिटर के अंदर इसे पेस्ट कर देता हूँ। ये देखिए तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हमने ये वाला आईडी लगाया या कोई और आईडी है। ये देखिए यहाँ पर आईडी सेम है, स्लाइडर रेंज, मैंने इसी को यूज़ किया है। अगर आप कोई और आईडी रखना चाहते हैं वो भी रख सकते हैं, जिसको भी आप टारगेट करके उसके अंदर स्लाइडर डालना चाहते हैं। अब इसके अंदर हमारे को थोड़े से चेंजेस करने होंगे। देखिए यहाँ पर एक रेंज है जिसको ट्रू किया हुआ है, इसको आपको छेड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद जोन सा भी आप स्लाइडर शो करना चाहते हैं वहाँ पर मिनिमम रेंज क्या रखना चाहते हैं, तो यहाँ पर मैं रख देता हूँ जैसे थर्टीन, और मैक्सिमम जो एज की रेंज है वो उसको कर देता हूँ थर्टी। और इसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पर एक है वैल्यूज़ नाम से एक ऑप्शन, जिसके अंदर दो वैल्यूज़ आ रही हैं एरे की फॉर्म में, 75 और 300। इसका मतलब क्या है, जैसे पेज रिफ्रेश होगा तो ऑटोमेटिकली जो रेंज होगी, जो रेंज के दो पॉइंट्स होते हैं, स्टार्टिंग रेंज और एंड रेंज, उसके ये पॉइंट्स ऑटोमेटिकली वहाँ पे सेट हो जाएंगे। तो हमारी ऑलरेडी यहाँ पर मिनिमम और मैक्सिमम तो है थर्टीन और थर्टी, तो उसी के बीच में हम यहाँ पे कुछ सेट कर सकते हैं। तो इन वैल्यूज़ को भी हमें चेंज करना होगा। तो इसके लिए बेसिकली मैं करता क्या हूँ, एक वेरिएबल ले लेता हूँ दोनों के लिए अलग अलग, जिसको मैं बाद में यूज़ भी करूँगा। तो देखिए यहाँ पर मैं वेर लिख रहा हूँ और यहाँ पे एक वेरिएबल ले रहा हूँ we one, जिसकी वैल्यू मैं सेट कर रहा हूँ फिफ्टीन, और इसी को डुप्लीकेट कर लेता हूँ और एक हमारे पास वेरिएबल हो जाएगा we to, और इसकी हाईएस्ट रेंज मैं सेट कर रहा हूँ ट्वेंटी फाइव। मतलब कि जब पेज रिफ्रेश होगा तो हमारे जो रेंज के पॉइंट्स हैं वो इस वाली वैल्यू पे सेट हो जाएंगे। तो यहाँ पर भी मैं लिख देता हूँ we one और लास्ट में we to. ये देखिए, अब इसके बाद देखिए जैसे ही यूज़र जो है वो स्लाइड Range Slider को चेंज करेगा तो उसकी जब भी चेंजिंग होगी तो ये वाला फंक्शन ऑटोमेटिकली रन हो जाता है। तो इसके रन करने पे हमारे को करना क्या है, सबसे पहले देखिए हमने ऊपर एक यहाँ पर यूज़र की एज को शो करने के लिए एक आईडी लिया हुआ जिसमें लिखा है एज। तो इसी अंदर मेरे को वैल्यू चेंज करनी है कि यूज़र ने कौन सी वैल्यू सेट कर रखी है। तो यहाँ पर मैं इसी को यूज़ कर लेता हूँ। यहाँ पर देखिए जहाँ पे अमाउंट लिखा हुआ इसको चेंज कर देता हूँ एज से। और इसके बाद ये एक एचटीएमएल की फॉर्म है तो इसकी वैल्यू नहीं चेंज करेंगे क्योंकि वैल तो है फॉर्म के अंदर यूज होता है। तो यहाँ पर हम चेंज करने वाले हैं एचटीएमएल। ये देखिए हम इसकी इनर एचटीएमएल को चेंज कर देंगे, अगर वो सेट नहीं है तो उसके अंदर नई वैल्यू आ जाएगी। तो यहाँ पे Range Slider का काम तो कंप्लीट हो गया। अब इसके बाद देखिए अगर पेज फर्स्ट टाइम ओपन होगा तो यहाँ पर भी हमें इसी वाले एज के अंदर वही वैल्यू सेट करनी है जोन सी यहाँ पर we one और we to की वैल्यू है। तो यहाँ पर मैं इसी को कॉपी करके अमाउंट की जगह पे लिख देता हूँ एज, और यहाँ पर भी चेंज कर देता हूँ एचटीएमएल। ये देखिए बाकी इसके अंदर कुछ भी चेंज करने की आपको ज़रूरत नहीं है, सारी वैल्यू ऑलरेडी सेट की हुई है। तो यहाँ पर अभी मैं आपको फाइल को सेव करके पहले चेक करा देता हूँ। तो देखिए मैं यहाँ पर आया अपने मेन टेम्पलेट पे और मैंने यहाँ पर फाइल को सेव किया। ये देखिए हमारा Range Slider आ चुका है। इसकी ऐसी सी एस एस मैंने ऑलरेडी करके रखी हुई है style dot C S S में, और यहाँ पर लिखा हुआ डॉलर फिफ्टीन, मेरे को डॉलर हटाना है बेसिकली, तो ये अभी मैं हटा देता हूँ। अब मैं इसको चेंज करके दिखाता हूँ। ये देखिए जब मैं इसको चेंज कर रहा हूँ तो ऊपर भी वैल्यू चेंज हो रही है।
तो अब हमारे को क्या करना है, अब इसके बाद मैं चाहता हूँ कि जैसे ही मैं इस रेंज को चेंज करूँ तो हमारी ajax से रिलेटेड वैल्यू यहाँ पर शो हो जाए। उससे पहले हमारे को क्या करना है, जैसे मैं पेज को ओपन करूंगा तो सारे रिकॉर्ड्स हमारे को यहाँ पे शो करने हैं। तो पहले उसका हम काम कर लेते हैं यहाँ पर। तो देखिए मैं यहाँ पर आया और यहाँ पर जो ये डॉलर्स लगे हुए थे इनको मैं हटा देता हूँ, क्योंकि एज जो है वो डॉलर में हम शो नहीं कर रहे। ये देखिए, अब इसके बाद मैं यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ पर एक फंक्शन बना लेता हूँ जिसका नाम मैं रख रहा हूँ लोड टेबल। ये देखिए, अब इस टेबल को जब भी हम कॉल करेंगे तो इसके अंदर दो रेंज की वैल्यू को सेंड करेंगे। तो उसके लिए मैं यहाँ पर वेरिएबल्स भी ले लेता हूँ, रेंज वन और रेंज टू। ये देखिए, अब जो ये टेबल है ये कॉल कब करेंगे, जैसे ही पेज हमारा ओपन होगा तभी ये ऑटोमेटिकली कॉल कर देंगे। तो यहाँ पर मैं इसे कॉल कर रहा हूँ और इसकी वैल्यू के लिए मैं वही वाली वैल्यू यूज़ करूंगा जो मैंने यहाँ पर ऊपर वेरिएबल की वैल्यू सेट की है। तो देखिए जैसे पेज ओपन होगा तो यहाँ पर we one और we to की वैल्यू मिलेगी फिफ्टीन और ट्वेंटी फाइव। इसी को हम अपने डाटाबेस के अंदर सेंड कर देंगे। तो यहाँ देखिए, यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ we one we to. अब इसके अंदर हम ajax की कॉल लगा लेते हैं। तो उसके लिए मैं php का फंक्शन यूज़ कर रहा हूँ डॉलर डॉट ajax। ये देखिए मैंने बेसिक इसका कोड लिख लिया। अब इसके अंदर मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सबसे पहले मेरे को ऑप्शन लेनी है जिसका नाम है यूआरएल और इसके अंदर वैल्यू दे देनी है get data dot P H P। और इसके बाद मैं यहाँ पर जो सा भी डाटा यहाँ पे लेने वाला हूँ, मतलब कि गेट करने वाला हूँ, उसके लिए मैं यहाँ पे टाइप ले रहा हूँ पोस्ट। उसके बाद जो सा भी इस रेंज में हमारे को डाटा मिलेगा, मतलब कि जोन सी में हमारे को न्यूमेरिक रेंज मिलने वाली है, उसको मैं इस वाली फाइल में सेंड करूंगा। तो उसके लिए मैं यहाँ पर डाटा नाम का अपना ऑप्शन ले रहा हूँ और उसकी वैल्यू मैं ऑब्जेक्ट की फॉर्म में भेजूंगा। ये देखिए, यहाँ पर मैंने जो दोनों रेंज की वैल्यू भेज रहा हूँ, रेंज वन और रेंज टू, उसके लिए यहाँ पर वेरिएबल भी जो लिया है, मतलब कि की जो ली है, उसका नाम भी रेंज टू है और रेंज वन। आप इसका नेम डिफरेंट भी रख सकते हैं। अब इसके बाद जो ये हमारी फाइल है get data dot P H P, ये कुछ भी डाटा सेंड करेगी डाटाबेस से, डाटा की वैल्यू को फैच करके उसको हमारे को टेबल के अंदर शो करना है। तो उसके लिए यहाँ पर मैं अपनी ऑप्शन ले रहा हूँ जिसका नाम है सक्सेस, और इसके अंदर एक अनोनिमस फंक्शन चला लेता हूँ। और जोन सा भी हमारे पास यहाँ पे डाटा आने वाला है उसके लिए मैं यहाँ पर एक वेरिएबल ले लेता हूँ डाटा नाम से, आप कोई भी नाम ले सकते हैं। और जोन सा भी हमारे पास ये डाटा आया इस वाली फाइल से get data dot P H P, इसको शो कहाँ करना है, देखिए इसको शो करना है हमारे को टेबल के टी बॉडी के अंदर। तो इस टेबल पे मैंने आईडी लगा हुआ टेबल डाटा, तो इसी का मैं सिलेक्टर बना लेता हूँ।
ये देखिए सिलेक्टर बन गया। अब इसी के अंदर मेरे को इसमें थोड़ा सा चेंज भी करना है, यहाँ पे सिलेक्टर के अंदर लिखना है टी बॉडी। ये देखिए, मतलब कि इस टेबल डाटा के अंदर जो टी बॉडी नाम का टैग आ रहा है उसी के अंदर मेरे को डाटा सेट करना है। तो यहाँ पर सेट क्या करना है, एच टी एम एल, और उसके अंदर कौन सी वैल्यू आ रही है, जो हमारे डाटा नाम के वेरिएबल के अंदर आई है। तो यहाँ से मैंने कॉपी किया और यहाँ पे पेस्ट कर दिया। अब फर्स्ट टाइम जब हमारा पेज लोड होगा तो हमारा जो ये फंक्शन है ये अपने आप कॉल हो जाएगा। अब जब कॉल होगा तो यहाँ पर इसको स्टार्टिंग में एक रेंज मिल जाएगी 15 और 25। तो यहाँ पर इस वाली टेबल के अंदर ये वैल्यू चली जाएंगी कि यूज़र भी जब भी चेंज करे कोई भी वैल्यू, जैसे यहाँ स्लाइडर में चेंज कर रहा है तो भी यही वाला फंक्शन कॉल हो जाए। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, जैसे यूज़र स्लाइडर्स को चेंज करेगा तो यहाँ पर मैं आता हूँ और यहाँ पर v1 और v2 की वैल्यू को चेंज कर देता हूँ। V1 में हमारे पास वैल्यू आ जाएगी ये वाली, और इसी को मैं डुप्लीकेट कर लेता हूँ और यहाँ पर v2 की भी वैल्यू चेंज हो जाएगी और इसके अंदर वैल्यू आ जाएगी ये वाली। मतलब कि जो ये फंक्शन कॉल हो रहा है इसके अंदर यहाँ पर एक सेकंड पैरामीटर है ui नाम से, जो कि एक एरे है, और इस एरे के अंदर दो वैल्यूज आ रही हैं, एक Range Slider के पहले पॉइंट की और एक Range Slider के सेकंड पॉइंट की। तो दोनों के लिए अलग अलग वैल्यू है, 0 और 1। उन दोनों की वैल्यू को मैंने यहाँ पे असाइन कर दिया वेरिएबल 1 को और वेरिएबल 2 को। और इसके बाद मैं क्या करता हूँ, इस वाले फंक्शन को कॉल कर लेता हूँ और इसी के अंदर मैं v1 और v2 की वैल्यू को सेंड कर दूंगा। ये देखिए, अब यूजर जब भी Range Slider की वैल्यू को चेंज करेगा तो क्या होगा, उसकी नई वैल्यूज आ जाएंगी v1 और v2 में, और उन दोनों वैल्यूज को हम यहाँ पे सेंड कर देंगे एज ए पैरामीटर, और ये वैल्यूज आ जाएंगी रेंज 1 में और रेंज 2 में, जिसको हम आगे यूज कर रहे हैं यहाँ पर। तो इस फाइल का तो कोड जो है कंप्लीट हो चुका है। अब इसके बाद हम अपना आगे का काम करते हैं, जो हमारी ये वाली फाइल है जिसका नाम है get data dot P H P। अब यहाँ पर हमारे को डाटाबेस की कोडिंग करनी है, तो सबसे पहले हमारे को एक कनेक्शन बनाना है। तो उसके लिए मैं एक वेरिएबल ले लेता हूँ कॉन, और उसके अंदर कनेक्शन बना देता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर मैंने कॉन नाम का वेरिएबल लिया और इसके अंदर फंक्शन चला दिया mysql connect, जिसके अंदर मैंने होस्ट नेम दिया लोकल होस्ट, उसका यूजर नेम है रूट, पासवर्ड नील है, और डाटाबेस का नाम मैंने आपको दिखाया है टेस्टिंग है। अगर ये फंक्शन रन नहीं होता तो डाई फंक्शन कॉल हो जाएगा, जिसमें मैसेज आ जाएगा कनेक्शन फेल्ड। अब इसके बाद हमारे को क्या करना है, जोन सी भी यूजर ने दो वैल्यूज भेजी हैं जो आपको यहाँ पे दिख रही हैं, रेंज 1 और रेंज 2, इन दोनों को हमारे को चेक करना है कि इनके अंदर कोई वैल्यू है भी है कि नहीं। तो उसके लिए यहाँ पर मैं if condition बना लेता हूँ और उसके अंदर फंक्शन कॉल कर रहा हूँ इस सेट, जिसके अंदर मैं पोस्ट की वैल्यू चेक करूंगा और कौन सी वैल्यू है, रेंज 1 और रेंज 2। तो देखिए, सबसे पहले मैं इसी को लिख लेता हूँ रेंज 1, और इसी के बाद मैं इस पूरे फंक्शन को कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे एंड ऑपरेटर लगाता हूँ और इसी के साथ रेंज टू, मतलब कि अगर रेंज वन की और रेंज टू की दोनों की वैल्यू अगर सेट है, एंड लगाया मैंने, अगर दोनों की वैल्यू सेट है तो यहाँ पर ये इस इफ कंडीशन के अंदर आ जाएगा। और इसके अंदर आकर मेरे को क्या करना है, इन दोनों की वैल्यूज़ को, रेंज वन और रेंज टू की वैल्यू को मैं एक वेरिएबल को असाइन कर देता हूँ। तो मैं दो वेरिएबल ले रहा हूँ, एक है मिन मतलब कि मिनिमम वैल्यू, और उसके अंदर वैल्यू आ जाएगी रेंज वन की, और इसी को डुप्लीकेट कर लेता हूँ और यहाँ पर वेरिएबल ले लेता हूँ मैक्स, जिसके अंदर मैं रेंज टू की वैल्यू को असाइन कर रहा हूँ। ये देखिए, और अगर इसके अंदर कोई भी वैल्यू सेट नहीं है तो उसका भी मैं एल्स पार्ट बना लेता हूँ। और यहाँ पर ये जो मैंने दोनों वेरिएबल्स लिए मिन और मैक्स, इसकी वैल्यू को मैं एम्प्टी कर देता हूँ। ये देखिए, तो अगर कोई वैल्यू होगी तो इन दोनों वेरिएबल्स को ये वाली वैल्यू असाइन हो जाएगी, और अगर इसके अंदर कोई वैल्यू सेट नहीं है तो यहाँ पर ये एम्प्टी हो जाएंगे। अब इसी के अकॉर्डिंग मैं यहाँ पर अपनी सीक्वल की कमांड बना लेता हूँ। तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, ऊपर ही यूज़ कर लेता हूँ अपना एक वेरिएबल जिसका नाम है सीक्वल, और उसके अंदर अपनी सीक्वल की कमांड लिख देता हूँ select star from students where age between minimum और मैक्सिमम। ये देखिए, यहाँ पर मैंने एक सीक्वल नाम का वेरिएबल ले लिया, select star from students where age between, जो हमारे पास मिन की वैल्यू आई है एंड मैक्सिमम की वैल्यू, इन दोनों की रेंज के अंदर जिन भी स्टूडेंट्स के नेम आ रहे हैं या उनका पूरा रिकॉर्ड्स है वो सारा हमारे को शो कर देगा। और इसी तरह मैं एल्स पार्ट के लिए भी अलग से एक सीक्वल की कमांड लिख लेता हूँ जिसके अंदर मैं स्टूडेंट्स का सारा रिकॉर्ड शो कर दूंगा। ये देखिए, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया select star from students order by ID, ascending order में सारे स्टूडेंट्स का रिकॉर्ड आ जाएगा। अब इसके बाद इस क्वेरी को मेरे को रन करना है, तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, एक वेरिएबल ले लेता हूँ और उसके अंदर फंक्शन चला लेता हूँ mysql query। ये देखिए, ये हमारा रिजल्ट नाम का एक वेरिएबल है और इसके अंदर फंक्शन चला लिया mysql query। इसके अंदर दो पैरामीटर्स हैं, पहला है कनेक्शन और दूसरी हमारी क्वेरी। अगर ये फंक्शन रन नहीं होगा तो यहाँ पर डाई फंक्शन कॉल हो जाएगा और इसमें मैसेज आ जाएगा क्वेरी अनसक्सेसफुल। अब इसके बाद मैं क्या करता हूँ, एक वेरिएबल ले लेता हूँ आउटपुट नाम से, जिसके अंदर मैं स्ट्रिंग की आउटपुट वैल्यू सेंड करने वाला हूँ index dot P H P वाली फाइल को। तो अभी ये एम्प्टी है और अब इसके बाद मेरे को क्या करना है, जो सा भी रिजल्ट यहाँ पे फेच होके आया है रिजल्ट नाम के वेरिएबल के अंदर, उसको मुझे पहले चेक करना है कि उसके अंदर कोई वैल्यू आई भी है कि नहीं। तो उसके लिए यहाँ पर मैं इफ कंडीशन बना लेता हूँ और उस कंडीशन के अंदर php का फंक्शन यूज़ कर लेता हूँ mysql num rows। ये देखिए, यहाँ पर मैंने कंडीशन बनाई if mysql num rows और उसके अंदर वेरिएबल पास कर दिया जो हमारा एरे वेरिएबल है रिजल्ट नाम से। अगर उसकी वैल्यू जीरो से ज़्यादा है, मतलब कि उसको अगर सिंगल रिकॉर्ड भी मिला है तो ये इस if कंडीशन के अंदर आ जाएगा, और अगर उसको कोई रिकॉर्ड नहीं मिला तो ये एल्स पार्ट में आ जाएगा। तो एल्स पार्ट के लिए हम यहाँ पे एक मैसेज लिख देते हैं नो रिकॉर्ड फाउंड। ये देखिए यहाँ पे आ गया नो रिकॉर्ड फाउंड और उसके बाद एग्जिट भी लगा दिया मैंने यहाँ पे।
और अगर उसको सिंगल रिकॉर्ड भी मिला है तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पर अपना यही वाला वेरिएबल ले लेता हूँ और सबसे पहले मैं यहाँ पर वाहिल का लूप चलाऊंगा जिसके अंदर सारे रिकॉर्ड्स को फैच करके इस वाले वेरिएबल के अंदर अटैच करता जाऊंगा एज ए स्ट्रिंग फॉर्म में। तो यहाँ पर मैं वाइल लूप के अंदर एक वेरिएबल ले रहा हूँ रो, जिसके अंदर सारा डाटे को फैच करने वाला हूँ। तो यहाँ पे फंक्शन यूज़ करूँगा माई सीक्वली फैच असॉक और इसी के अंदर मैं अपना वेरिएबल पास कर दूंगा जिसका नाम है रिजल्ट। ये देखिए, अब जब भी हमारा ये लूप चलेगा, जितने भी रिकॉर्ड फैच होके आएंगे इस वेरिएबल के अंदर, उतनी बार ये लूप चलेगा और उतनी बार मैं क्या करूँगा, एक स्ट्रिंग बनाता रहूँगा और उसको कॉन्कैट करता रहूँगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे ले लेता हूँ आउटपुट और यहाँ पे लगाता हूँ dot is equal to, dot का मतलब है कॉन्कैटिनेशन, मतलब कि सारे रिकॉर्ड्स को अलग अलग को एक स्ट्रिंग में कॉन्कैट करना। और कॉन्कैट क्या करना है, यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, सबसे पहले मैं एक टी आर ले लेता हूँ, टी आर टैग, और इसके अंदर आकर जितने भी रिकॉर्ड्स हमारे पास यहाँ पे फैच होके आएंगे उन सबको यहाँ पे शो करना है। तो हमारे टेबल में मैंने आपको दिखाया था कि चार कॉलम्स हैं, आईडी, नेम, एज और सिटी। तो उसी को मैं यहाँ पे शो करने वाला हूँ। तो उसके लिए सबसे पहले मैं एक टीडी टैग ले लेता हूँ और इसके अंदर आकर मैं यहाँ पर सबसे पहले आईडी शो करने वाला हूँ। तो उसके लिए मैं यहाँ पर ले रहा हूँ करली ब्रेसेस और इसके अंदर अपना एरे जो है हमारा जिसका नाम है रो, उसी को यूज़ करने वाला हूँ। और इसके बाद हमारे को कॉलम का नेम देना है, तो कॉलम का नेम है आईडी। ये देखिए, अब इसी तरह मैं बाकी के तीन कॉलम्स भी क्रिएट कर लेता हूँ इसी लाइन को डुप्लीकेट करके। और यहाँ पर हमारे पास जो दूसरा कॉलम है उसका नाम है स्टूडेंट अंडरस्कोर नेम, और थर्ड कॉलम है एज, और लास्ट कॉलम है सिटी। अब यहाँ पर जो आईडी वाला कॉलम है और एज वाला कॉलम है, इनकी वैल्यूज़ को मैं सेंटर अलाइन कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैं प्रॉपर्टी ले रहा हूँ एचटीएमएल की अलाइन, और यहाँ पे ले लिया सेंटर। यहाँ पे आपको सिंगल कोट लेने हैं क्योंकि बाहर आपने डबल लिए हैं। इसी तरह मैं एज के केस में भी कर देता हूँ। ये देखिए, तो यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया। तो यहाँ पे हमारा इस वाली फाइल का काम कंप्लीट हो चुका है। मैं एक बार बता देता हूँ मैंने क्या क्या किया। सबसे पहले मैंने बनाया ऊपर कनेक्शन, उसके बाद मैंने चेक किया जो यूज़र ने रेंज वन की वैल्यू भेजी है और रेंज टू की वैल्यू, उनके अंदर कोई वैल्यू सेट भी है कि नहीं। अगर वो सेट है तो यहाँ पर मिन और मैक्स के अंदर वैल्यू सेट हो जाएंगी और इसी को मैं यूज़ कर लूँगा अपनी सीक्वल की क्वेरी के अंदर। यहाँ पे देखिए, और अगर वैल्यू सेट नहीं है तो यहाँ पर हमारी सीक्वल की क्वेरी चेंज हो जाएगी। और इसके बाद मैंने इस क्वेरी को रन कर दिया यहाँ पे। उसके बाद मैंने ये चेक किया कि इसके अंदर कोई रिकॉर्ड आया भी कि नहीं रिजल्ट नाम के वेरिएबल के अंदर। अगर आया है तो यहाँ पर आ जाएगा और वाहिल का लूप चल जाएगा जहाँ पे मैंने कॉन्कैट किया सारी वैल्यूज़ को। और अगर इसके अंदर कोई रिकॉर्ड नहीं आया तो यहाँ पर मैसेज आ जाएगा नो रिकॉर्ड फाउंड।
यहाँ पे हमने एक चीज़ और मिस भी की है, यहाँ पर जब ये आउटपुट नाम का जो पूरा वेरिएबल है ये सेट हो जाएगा, वाहिल लूप के बाद हमारे को यहाँ पर इसको सेंड भी करना है। तो उसके लिए मैं यहाँ पर इको लगा लेता हूँ और इको में मैं भेज देता हूँ आउटपुट की वैल्यू। ये इको आपको वाहिल लूप से बाहर लगाना है। देखिए यहाँ पर, तो यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया। अभी मैं आपको एक बार ब्राउज़र में चेक करा देता हूँ। तो देखिए मैं यहाँ पर आया और यहाँ पर मैंने फाइल को रिफ़्रेश किया, यहाँ पर डाटा शो नहीं हुआ, फर्स्ट टाइम शो नहीं हो रहा। जब मैं स्लाइडर को चेंज कर रहा हूँ तो शो हो रहा है, ये देखिए। अब देखिए एज जो है 15 से 20 के बीच में, तो देखिए तीन रिकॉर्ड्स आ गए। और जैसे ही मैं इस रेंज को 25 तक ले जाता हूँ तो देखिए स्टूडेंट भी बढ़ चुके हैं। और जैसे ही 30 तक कर देता हूँ तो देखिए सारे रिकॉर्ड्स आ गए, नाइन रिकॉर्ड्स। और जो फर्स्ट टाइम में ओपन नहीं हो रहा है उसको भी मैं चेक करता हूँ। सबसे पहले मैं कंसोल में चेक कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने प्रेस किया F12 और यहाँ पर कंसोल ओपन करता हूँ। यहाँ पर देखिए एक एरर दिखा रहा है, V one is not defined कह रहा है, तो इसको भी मैं चेक करता हूँ। तो मैं यहाँ पर आया और अपनी इंडेक्स वाली फाइल में जाता हूँ। देखिए यहाँ पर ये कह रहा है V one is not defined, तो यहाँ पर मैं ऊपर चेक कर लेता हूँ। यहाँ पे गलती क्या हो रही है मेरे को लग रहा है, यहाँ पे जो ये मैंने स्टार्टिंग की है डॉक्यूमेंट डॉट रेडी की, इसको यहीं पर क्लोज कर दिया और इससे बाहर ये फंक्शन बनाया। तो उसको मैं यहाँ से कट कर लेता हूँ पूरे कोड को और यहाँ पर मेरे को डालना है। ये देखिए, तो यहाँ पर डॉक्यूमेंट डॉट रेडी की ब्रेसेस बंद होनी चाहिए, तो उसी के अंदर मेरे को ये कोड डालना था। तो यहाँ पर अब मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ पर आकर फाइल को रिफ्रेश, ये देखिए अब फर्स्ट टाइम नाइन रिकॉर्ड्स आ रहे हैं, आप देख रहे हैं। अब मैं इसको चेंज करता हूँ तो देखिए रिकॉर्ड्स भी चेंज हो रहे हैं और उसकी एज आ रही है 15 से 18। तो देखिए दो ही रिकॉर्ड्स आ गए। मैं फर्स्ट वाले स्लाइडर को चेंज करता हूँ, ये देखिए तो हमारा जो ये Range Slider है ये प्रॉपर चल रहा है। तो आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा कि जैसे शॉपिंग की वेबसाइट्स पे एक प्राइस रेंज होती है जिसके अंदर स्लाइडर लगा होता है, तो वो कैसे वर्क करता है। तो इसके अंदर हमने किया क्या, जस्ट हमने यहाँ पर यूज़ किया jQuery UI का प्लगइन Range Slider. और इस वीडियो का जो सा भी Source Code है पूरा कंप्लीट जो मैंने इस वीडियो में किया है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, जहां से जाके आप इसे ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं। होप सो आपको ये हमारा वीडियो tutorial अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए। अगर आप ऐसे ही रेगुलर अपडेट चाहते हैं तो हमारे चैनल Yahoo Baba को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.